Split AC को इंस्टॉल करने के लिए कौन-कौन से टूल्स की ज़रूरत पड़ती है, ये जानना बहुत ज़रूरी है, तभी आप अपना बैग एक तैयार कर सकते हैं इंस्टॉलेशन के लिए, इंस्टॉलेशन या फिर रिपेयरिंग करने के लिए। लेकिन आज इस वीडियो में खास करके मैं यही बताऊंगा कि इंस्टॉलेशन करने के लिए कौन-कौन से टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी। कंप्लीट मैं सिखाने वाला हूं, समझाने वाला हूं। तो चलिए एक एक टूल्स को हम समझते हैं। और उससे पहले मैं बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें। अगर आप हमारी वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल पाए और वीडियो देख पाएँ सबसे पहले। सबसे पहला जो टूल है हमारा, वो हमारे पास एक हैमर मशीन होना चाहिए, वो भी एक अच्छा वाला हैमर मशीन। मैं आपको इमेज में दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। जितने भी टूल्स मैं बताऊंगा सारे टूल्स को मैं इमेज में दिखाऊंगा और उसके क्या कार्य होते हैं उसे भी मैं समझाऊंगा ताकि आप इंस्टॉलेशन करने में आपको आसानी हो जाए। एक आपके पास हैमर मशीन होना चाहिए, उसके साथ में अलग-अलग साइज़ का बीट होना चाहिए, क्योंकि आउटडोर जब हैंग करेंगे तो उसके लिए अलग बीट की ज़रूरत पड़ेगी, इंडोर हैंग करेंगे तो उसके लिए अलग बीट की ज़रूरत पड़ेगी, और जब दीवार में होल मारेंगे, जब हम कॉपर पाइप को पार कर रहे होते हैं, उसके लिए हमें अलग बीट की ज़रूरत पड़ेगी। तो अलग-अलग बीट की जो आप तीन चार बीट ले लेंगे तो आपका काम हो जाएगा, लॉन्ग टाइम के लिए हो जाएगा अगर आप अच्छा वाला हैमर मशीन ले लेते हैं तो। तो एक तो हो गया हैमर मशीन, जो कि हमें इंडोर हैंग करने के लिए काम में आता है, दीवार में होल मारना पड़ता है। आउटडोर को हैंग करने के लिए भी काम में आता है, स्टैंड को हैंग करने के लिए होल मारना पड़ता है, वहाँ पर हम स्टैंड को लगाते हैं और आउटडोर को हैंग करते हैं। दीवार में होल मारते हैं उससे, ताकि हम कॉपर पाइप को पार कर सकें, आउटडोर से इंडोर से जोड़ने वाली जो कॉपर पाइप होती है उसे हम पार कर सकें। ये हो गया हमारा हैमर मशीन। दूसरा हमारे पास स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए। मैं देखिए कोई लिस्ट देख करके नहीं बता रहा हूँ, जो हमारे दिमाग में है उसे मैं बता रहा हूँ, इसलिए कौन कौन सा टूल्स किधर जाएगा इसका गारंटी नहीं है। आप सिर्फ समझिए, जितना मैं बता रहा हूँ आपके समझ में आ जाएगा। दो स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए, दो अलग-अलग, यानी कि एक माइनस और एक स्टार, दो स्क्रू ड्राइवर आपके पास होने चाहिए, क्योंकि कभी-कभी ज़रूरत पड़ जाती है, माइनस से इसको स्क्रू होता है उसे टाइट करने के लिए, तो वहाँ पर स्टार काम नहीं करेगा, और कहीं-कहीं स्टार होता है तो वहाँ पे माइनस काम नहीं करेगा, इसलिए आपको स्टार और माइनस दोनों स्क्रू ड्राइवर आपके पास होना चाहिए। और उसके बाद ती, जो तीसरा आता है हमारे पास, छैनी और हथौड़ी। ये आप देख सकते हैं छैनी और हथौड़ी, क्योंकि होता क्या है कि हैमर मशीन से होल मारने के बाद हमें छैनी और हथौड़ी की ज़रूरत पड़ती है जब हम दीवार में होल कर रहे होते हैं।
वैसे एक कटर मशीन आता है, उससे जब हम होल मारते हैं तो एकदम बिल्कुल अच्छी तरह से उसमें होल हो जाता है। लेकिन अगर आपके पास नहीं है वो कटर मशीन तो आप आप इसे आप होल कर सकते हैं, आपको आप हैमर मशीन से ही कर सकते हैं। तो उसके लिए छेनी और हथौड़ी की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि वो साफ़ करने के लिए होल को छेनी हथौड़ी हो गया। इसके बाद हमारा आता है कि ट्यूब कटर होना चाहिए। ट्यूब कटर अब किस काम में आता है? ट्यूब कटर हमारा जब भी कॉपर पाइप कहीं बड़ा हो गया, छोटा हो गया, तो उसे कट करने के लिए हमारे पास ट्यूब कटर की ज़रूरत पड़ती है। तो ट्यूब कटर हमारे पास होना चाहिए। दो उस ट्यूब कटर भी दो, जो दो चाहिए, एक छोटा होता है, एक बड़ा होता है। तो दोनों ट्यूब कटर अगर आपके पास है तो बहुत बेहतर है। वैसे एक ही से काम चल जाता है, लेकिन नहीं, एक से काम नहीं। अगर फाइव एट का पाइप है तो फिर बड़े एक ट्यूब कटर का यूज करिए। अगर छोटा पाइप है तो आप छोटे इसको छोटे ट्यूब कटर का यूज करिए। ट्यूब कटर हो गया। उसके बाद आपके पास ब्रेजिंग सेट होना चाहिए। चाहे आप इंस्टॉलेशन कर रहे हों, चाहे एसी रिपेयरिंग कर रहे हों, आपके पास ब्रेजिंग सेट तो होना ही होना चाहिए। और इंस्टॉलेशन में तो हंड्रेड परसेंट आपके पास होना चाहिए ब्रेजिंग सेट। होता क्या है कि कभी-कभी हमें पाइप को ज्वाइंट करना पड़ता है। जो कंपनी पाइप देती है अगर उतने में काम चल जाता है तो हमें ब्रेजिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन अगर आप पाइप लॉन्ग कर रहे हैं, आउटडोर को आप दूर लगा रहे हैं, पाइप ज्वाइंट करना पड़ेगा, तो उसके लिए आपको वहाँ पर ब्रेजिंग सेट की ज़रूरत पड़ेगी, ब्रेजिंग करने के लिए पाइप को, जहाँ से पाइप आप ज्वाइंट करेंगे। अब ब्रेजिंग साथ के साथ में मैं बता दूँ आपको कि आपको फ्लेयरिंग टूल की भी ज़रूरत पड़ेगी। फ्लेयरिंग टूल आप देख सकते हैं इमेज में, फ्लेयरिंग टूल। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि आपके पास दो साइज का, एक छोटा एक बड़ा, दो स्लाइड रिंच होना चाहिए, जिसे कुछ लोग स्पेनर कहते हैं। दो स्लाइड रिंच। अब स्लाइड रिंच किस काम में आता है? जब हम फ्लेयर नट को टाइट कर रहे होते हैं आउटडोर में, जब हम कनेक्ट करते हैं फ्लेयर नट को, वहाँ पे टाइट करते हैं, तब वहाँ पर हमें flare flare flaring flare nut को टाइट करने के लिए हमें स्लाइड रिंच की ज़रूरत पड़ती है, स्पेनर की ज़रूरत पड़ती है, जो कि हमें दो साइज़ का होना चाहिए। अब दो साइज़ की ज़रूरत क्यों पड़ेगी? क्योंकि फाइव एट का अगर पाइप है, अगर आपके पास स्लाइड रिंच छोटा वाला होता है तो वहाँ पर छोटा वाला काम नहीं करेगा फाइव एट के पाइप को टाइट करने के लिए। उसके लिए आपको बड़े स्पेनर की ज़रूरत पड़ेगी, बड़े स्लाइड रिंच की ज़रूरत पड़ेगी। और बड़े स्लाइड रिंच की और एक छोटे स्लाइड रिंच की ज़रूरत कहाँ पड़ेगी? जब इंडोर में हम जब कनेक्ट कर रहे होते हैं फ्लेयर नट को, एक हाफ यूनियन और एक फ्लेयर नट, जब दोनों को कनेक्ट करते हैं, आप देख सकते हैं इमेज में, दोनों को कनेक्ट करने के लिए दो स्लाइड रिंच की हमें ज़रूरत पड़ती है। एक हम, एक हम फ्लेयरिंग नट में लगाते हैं और एक हाफ यूनियन में लगाते हैं, तब दोनों को पकड़ करके हम टाइट करते हैं नट को।
स्लाइड रिंच हो गया। आपके पास वायर कटर होना चाहिए। वायर कटर वैसे ज़रूरत नहीं है, वायर कटर अगर नहीं है तो भी आपका काम चल जाएगा। कैसे? वायर कटर होना चाहिए। वायर वायर कटर अगर रहेगा तो वायर कट करने में, छीलने में आपको आसानी होगी। उसके साथ में आपको नोज़ प्लायर की ज़रूरत ज़रूरत पड़ेगी। नोज़ प्लायर अब किस किस काम में आएगा इसको भी समझ लीजिए। अब देखिए यहाँ पर वायर कटर नहीं होगा तो नोज़ प्लायर से काम चल जाएगा, उससे भी हम तार को कट कर सकते हैं, वायर को, और छील सकते हैं उससे। एक एक जगह और ज़रूरत पड़ेगी, जब हम फ्लेयरिंग बनाने के लिए वहाँ फ्लेयरिंग टूल का इस्तेमाल करते हैं तो उससे पहले हमें नोज़ प्लायर से, नोज़ प्लायर को डाल करके पाइप में थोड़ा सा फैलाना पड़ता है, थोड़ा सा उसमें हम क्लियर करते हैं ताकि हमारा फ्लेयरिंग अच्छी तरह से बने। स्विंगिंग करने के लिए उसके लिए भी ज़रूरत पड़ती है, तो नोज़ प्लायर का इस्तेमाल वहाँ पर किया जाता है। और कुछ जगह ऐसे होते हैं जहाँ पर नट को हमें पकड़ने की ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ पर प्लास काम नहीं करता है, पकड़ काम नहीं करता, वहाँ पर नोज़ प्लायर की ज़रूरत पड़ेगी। अब नोज़ प्लायर हो गया और नेक्स्ट है हमारा एक प्लास की ज़रूरत पड़ेगी। प्लास एक ही होना चाहिए, दो नहीं, एक नोज़ प्लायर एक प्लास होना चाहिए। प्लास की ज़रूरत कब पड़ेगी? कभी-कभी हम डायरेक्ट हमारा लाइट स्टार्ट रहता है, उसके बाद भी हमें वायर को ज्वाइंट करना पड़ता है, तो उसके लिए प्लाई प्लास में क्या होता है, जहां हम हैंड से पकड़ते हैं तो वहां पर कवर लगा होता है जिससे हमें बिजली का झटका ना लगे, हमें करंट ना लगे, तो उसके लिए हमें प्लास की ज़रूरत पड़ती है। और प्लास से हम वायर को कट भी कर सकते हैं, छील भी सकते हैं और वायर को जॉइंट भी कर सकते हैं। कितना भी कड़क वायर हो वहाँ पर प्लास का इस्तेमाल करके हम उसे अच्छी तरह से जॉइंट कर सकते हैं वायर को, किसी भी वायर को। ये तो हो गया हमारा नोज प्लायर और हमारा प्लास। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हमारे पास वायर टेप होना चाहिए। बिजली का टेप आप देख सकते हैं, इलेक्ट्रिक टेप होना चाहिए। इसकी ज़रूरत हमें कब पड़ती है? अगर मानिए कि हम जितना वायर कंपनी ने दिया है आउटडोर से इंडोर को जोड़ने के लिए, अगर हमें और भी ज़्यादा वायर की ज़रूरत पड़ती है तो, तो वहाँ पर वायर को कट करके, छील करके, हमें ज्वाइंट करके टेप मारना पड़ेगा वहाँ पर, तो उसी इलेक्ट्रिक टेप का इस्तेमाल वहाँ पर होगा। इसलिए हमें पा-, हमारे पास इलेक्ट्रिक टेप होना चाहिए। ये हो गया। अब हमारे पास रेती होना चाहिए, जिसे कुछ लोग फाइल कहते हैं, रेती कहते हैं। आप देख सकते हैं इमेज में, ये होता है रेती। अब इसकी ज़रूरत कहाँ पड़ती है? इसकी ज़रूरत जब हम फ्लेयरिंग बना रहे होते हैं या फिर स्विगिंग करने वाले होते हैं। स्विगिंग के समय तो ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन फ्लेयरिंग के समय ज़रूरत पड़ती है इसकी। तो वहाँ पर जब हम फ्लेयरिंग टूल का इस्तेमाल करते हैं, उसे टाइट कर लेते हैं, उसके बाद उसके ऊपर घसना पड़ता है थोड़ा सा कॉपर पाइप के ऊपर। अब कॉपर पाइप के ऊपर थोड़ा सा जब हम घस लेते हैं तो होता क्या है वहाँ पर कि फ्लेयरिंग इतना प्रोफेशनल, इतना सुंदर बनता है कि पूछिए मत। कभी भी अगर आप फाइल का इस्तेमाल नहीं करते हैं और ऐसे ही फ्लेयरिंग बनाते हैं तो तिरछा मिर्चा बन जाता है और ये देखने में सुंदर नहीं लगता है। लेकिन एक बार फाइल का इस्तेमाल करके देखें, फाइल, फाइल से उसे घसने के बाद फिर आप फ्लेयर बना करके देखें कितना सुंदर फ्लेयर बनेगा। पहले मैं भी ऐसे कर दिया करता था, लेकिन कहीं से मैं भी सीखा था, कोई मुझे बताया था, मैं कोई बताया नहीं था, मैं देख लिया था किसी को करते हुए ऐसे, किसी को देख लिया था, उसके बाद मैं भी वही ऐसे ही इस्तेमाल करने लगा। तब से मैं देखा कि फ्लेयरिंग हमारा अच्छा और बनने लगा पहले से। तो आपके पास फाइल होना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा स्विगिंग टूल की ज़रूरत पड़ेगी। स्विगिंग टूल आपके पास होना चाहिए। स्विगिंग टूल देखिए दो तरह का आता है। मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा एक स्विगिंग टूल जो होता है वो जैसे फ्लेयरिंग हम करते हैं उसी तरह से उसमें बैठ जाता है, फ्लेयरिंग के जगह पे उसी में बैठ जाता है और उससे ऐसे ऐसे टाइट करते हैं, फ्लेयर बहुत आसानी से बन जाता है। स्विगिंग स्विगिंग जो होता है ना आसानी से, एक तो होता है कि एक हमारे पास स्टिक होता है इतना बड़ा, उसको हम पाइप में डाल करके और हथौड़ी से उसे हम ठोकते हैं, तब जा कर के हमारा फ्लेयरिंग बनता है। फिर उसे निकालने में बहुत दिक्कत होती है। लेकिन एक फ्लेयरिंग टूल के साथ में एक आता है इतना बड़ा टूल, वो भी अलग से होता है, तो उसे हम टाइट कर देंगे। उसके बाद जैसे जैसे टाइट करते जाएंगे, जैसे फ्लेयरिंग बनाते हैं उसी उसी तरह से टाइट करेंगे। हमारा जितना भी फाइव एट का हो, थ्री एट का हो, वन बाई टू का हो या फिर थ्री सिक्सटीन का हो, कोई भी कॉपर पाइप हो, इतनी आसानी से बन जाता है स्विगिंग कि आप सोच भी नहीं सकते। देख देख करके आपको अच्छा लगेगा कितना। तो इस तरह से आप बहुत ही कम समय में आप बना लेंगे, वहाँ पर स्विगिंग कर लेंगे। तो स्विगिंग करने की ज़रूरत कब पड़ती है, जब किसी पाइप को हम जॉइंट कर रहे होते हैं, इस तरह से जॉइंट करते हैं, तो क्योंकि पाइप बड़ा लगाने की ज़रूरत पड़ती है, तो वहाँ पर पाइप कैसे हम जॉइंट करेंगे, ऐसे तो लगेगा नहीं, उसके लिए स्विगिंग करना पड़ता है। तो स्विगिंग करेंगे, स्विगिंग करके पाइप को बैठा करके उसके बाद उसके ऊपर ब्रेजिंग करेंगे, तब हमारा पाइप जितना आप बढ़ाना चाहते हैं बढ़ा सकते हैं। तो वहाँ पर स्विगिंग की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए आपके पास स्विगिंग टूल होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हमारे पास एक लेबल पट्टी होनी चाहिए। आप देख सकते हैं ये होता है लेबल पट्टी। लेबल पट्टी की ज़रूरत कब पड़ती है, क्यों पड़ती है? Split Ac को इंस्टॉलेशन करने के लिए हमारे पास लेबल पट्टी का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उससे हम जब हम Split Ac के इंडोर को जब हम हैंग कर रहे होते हैं, तो जब हम प्लेट को, हैंगिंग प्लेट को जब हम ठोकते हैं दीवार में, तो उसी का लेबल लेने के लिए हमें उसी का लेबल लेने के लिए हमारे पास लेबल पट्टी का होना ज़रूरी होता है। अगर उस लेबल पट्टी हमारे पास ना हो तो हमारा इंडोर क्या होगा, कहीं नीचे हो जाएगा, कहीं ऊपर हो जाएगा, एक तरफ नीचे हो जाएगा, एक तरफ ऊपर हो जाएगा, हम लेबल नहीं ले पाएंगे उसका, जिससे क्या होगा कि रूम में देखने में अच्छा नहीं लगेगा और बाद में वाटर ड्रॉपिंग का प्रॉब्लम इशू आएगा। तो आपके पास लेबल पट्टी होना चाहिए, उसके साथ में आप इंडोर में भी लेबल लेंगे, आउटडोर को भी लेबल में लेकर के आउटडोर को हैंग करते हैं, तो हमारे पास लेबल पट्टी का होना बहुत ज़रूरी होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हमारे पास एक ब्लैक वाला चौड़ा टेप होना चाहिए, एक मास्किंग टेप होना चाहिए जो कि पीले कलर का होता है मास्किंग टेप, जो कि हम जब हम कॉपर पाइप को इंसुलेशन कर लेते हैं, इंसुलेशन और वायर एक साथ में लगा लेते हैं, आउटडोर से कनेक्ट कर देते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है कि टेप हमें मारने की ज़रूरत पड़ती है। टेप वैसे पहले भी मार सकते हैं, कॉपर पाइप ज्वाइंट करने से पहले भी टेप हम मार सकते हैं। तो उस टेप को मारने के लिए या तो ब्लैक टेप का यूज करें या तो आप मास्किंग टेप का यूज करें।
दोनों टेप का यूज करके आप आसानी से उसे आप इंसुलेशन को अच्छी तरह से पैक कर सकते हैं। और लास्ट में एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि आपके पास एक पेन या फिर पेंसिल होना चाहिए। अब इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है? जब हम इंडोर को हैंग कर रहे होते हैं, प्लेट को ठोकने के लिए जब हम लेवल लेते हैं तो वहाँ पर जहाँ पर होल मारना होता है, हमें नट को टाइट करना होता है जो स्क्रू को, तो वहाँ पर निशान मारते हैं। उसके बाद निशान मारने के बाद होल करते हैं, तो वहाँ पर हमारे पास पेंसिल या फिर पेन की ज़रूरत पड़ेगी। इंडोर को भी हैंग करने के लिए, आउटडोर को भी हैंग करने के लिए हमें पेन की ज़रूरत पड़ेगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि हमारे पास एक मेजर टेप होना चाहिए। मेजर टेप काफ़ी इम्पोर्टेंट है, मेजर टेप। अब मेजर टेप आप इमेज में देख सकते हैं, ये होता है मेजर टेप। इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है? इंडोर को हम अगर मेजर टेप हमारे पास ना रहे तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि हमें होल कहाँ मारना है जो कॉपर पाइप निकाल रहे हैं, और हम फिर हम किधर से हम ऊपर से ऊपर का जो हम माप लेते हैं कि जो सेलिंग से सेलिंग से हमारा इंडोर जितना नीचे लगाएंगे, कहीं ऐसा ना हो एक तरफ नीचे हो जाए एक तरफ ऊपर हो जाए, तो उसके लिए हमें मेजर टेप की ज़रूरत पड़ती है। मेजर टेप से हम नाप लेते हैं कि हाँ इधर भी सही है और इधर भी सही है, दोनों तरफ सही होता है, तब हम प्लेट को वहाँ पर ठोकते हैं, प्लेट को हम स्क्रू मार करके टाइट करते हैं, तो वहाँ पर मेजर टेप की ज़रूरत पड़ती है। वैसे भी मेजर टेप की ज़रूरत बहुत जगह पड़ती है हमें, कॉपर पाइप को नापना हो, वायर को नापना हो, इंडोर से आउट इंडोर से आउटडोर की लंबाई हमें नापनी हो, तो वहाँ पर मेजर टेप की ज़रूरत पड़ती है। और कितनी दूरी पर है, कितनी दूरी पर हमें होल मारना है, कहाँ से हमें कॉपर पाइप निकालना है, उसके लिए हमें मापने के लिए हमें मेजर टेप की ज़रूरत पड़ती है। तो ये छोटा सा वीडियो था, मुझे लगता है कि मैं काफ़ी इंपॉर्टेंट जितने टूल्स हैं उस सारे टूल्स को मैं बता चुका हूँ। तो ये छोटा सा वीडियो था, अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। लास्ट में बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप हमारे वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कर आपको नोटिफिकेशन मिल पाए और वीडियो पहले देख पाएँ। तो आज के लिए बस इतना ही था, अगली वीडियो में फिर जल्दी ही मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।